हम सब लोग यह मानते हैं कि अमरीका महाशक्ति हो सकता है शायद अमरीका से भी ज़्यादा प्रगति करने की ताकत हम में लेकिन हम में और अमरीका में एक फर्क है तो वो फर्क यह है वहां की प्रगति भौतिक है हम भौतिक प्रगति को अंतिम प्रगति नहीं मानते हम व्यक्ति की अध्यात्मिक प्रगति को अंतिम प्रगति मानते इसलिए पूरी दुनिया में उस प्रगति के और जाने की ताकत और शक्ति अगर किसी एक देश में है तो हमारे भारत देश में है और जहां एक और भारत की राजनेतिक विवस्ता भौतिक प्रगती को पाने की कोशिश कर सकती है वही उसी अध्यात्मिक प्रगती तक पहुचाने का काम हमारे पुझ्य संतों ने सेकड़ों ने हजारों ने लाखों साल यहां पर किया है और उसी को आगे करना भी पड़ेगा इसलिए मैं ऐसा मानता हूं कि यहां बैठे हुए जो सब हमारे संतगण है उन पर इसकी बहुत बड़ी जिम्मेदारी है और आप सबने उस दिशा में इस बैठक में विचार भी किया है उसकी कारिय योजना भी आप लोगों ने तियार की है तो मेरा विश्वास है कि जब संत यहां रास्ते पर निकलते हैं और अलग जगाते हैं तो समूचा समाज खड़ा हो जाता है और संतों ने जब परिवर्तन की बात सूची तो परिवर्तन बहुत तेजी से होता है मेरा विश्वास है कि आप सभी लोग इस दिशा में आगे बढ़ेंगे